Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ Naan की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, tawa Naan, और वो भी मैं बिना दही के इसे गूंधने वाली हूँ और साथ ही इसे थोड़ा हेल्दी भी बनाऊँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हेल्दी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप आटा लिया है और Naan का टेस्ट इसमें बना रहे इसके लिए एक कप मैदा भी मिक्स कर दिया है। अब इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा नमक स्वादानुसार, एक चम्मच मैंने डाला है चीनी। चीनी से इसमें जो कलर आता है बहुत ही अच्छा सा कलर, वो इसी की वजह से आएगा। फिर इसमें मैंने एक चम्मच डाला है यीस्ट और इसे मिला दिया है। तो यहाँ पे मैंने दही भी यूज़ नहीं किया। अब मैं इसमें डाल रही हूँ गुनगुना पानी, गर्म पानी, और इसे डाल करके इसे गूंध लेंगे। तो चम्मच से मैं इसे मिक्स कर रही हूँ अभी, और धीरे धीरे करके इसमें पानी डालते हुए इसका एक अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे। तो इसे गूंधने के बाद कम से कम आप इसे, क्योंकि सर्दी का टाइम है, आप चार से छः घंटे अगर रख देंगे तो ये बहुत अच्छे से फूल जाएगा। अगर आप इतनी देर नहीं भी रखते हैं, जैसा कि आज की वीडियो में मैंने उतनी देर इसे नहीं रखा, तो भी ये अंदर से, ऊपर से तो ये ज़्यादा फूला हुआ नहीं दिखाई देगा, लेकिन अंदर से ये अच्छे से फूल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने इसे आधे घंटे के लिए रखा और आधे घंटे में ये डो ऊपर से तो जैसे अक्सर हो जाता है वैसा नहीं दिखा, लेकिन ये बिल्कुल अंदर से फूल गया था। थोड़ी देर अगर और रुकती तो ऊपर से भी ये फूला हुआ दिखाई देता। तो अब इसे मैंने इसमें मीडियम साइज़ की लोई ले ली है और थोड़ा सा सूखा आटा भी लगाया है और इसे बेल लिया। थोड़ा सा पहले बेलेंगे। इसके ऊपर मैंने डाला है कलौंजी, आप चाहे तो काला तिल भी डाल सकते हैं इसकी जगह पर, और थोड़ा सा धनिया का पत्ता भी डाल देंगे। अब इसे बेलेंगे। तो यहाँ पे इसे बेलने के बाद दूसरी साइड, जिस साइड में कलौंजी और धनिया का पत्ता नहीं लगाया है, इसे पलट करके पानी लगा देंगे और जिधर से पानी लगाया है उधर से ही इसे तवे पर डाल देंगे। तवे को पहले से गर्म कर लेना है। ऊपर से थोड़ा सा प्रेस करेंगे ताकि ये अच्छे से तवे को पकड़ ले। तो आप देखेंगे कि ये छोटे-छोटे से इसके ऊपर बबल्स आने लग गए हैं, यहाँ पे आप वीडियो में देख सकते हैं। अब इसी स्टेज पर इसे उलट देना है इस तरह से, यानी पलट देना है और देखते भी रहना है आपको Naan को। तो जब ये सिक जाए तो आप इसे समझ ऊपर से बटर या घी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपके साथ तवे को उलट करके सेकना बताया, आप इसे तवे के ऊपर भी सेक सकते हैं। अब नीचे से जो इसके अंदर जो बिल्कुल तंदूरी Naan के ऊपर आता है, जैसे आप ढाबा में देखेंगे वैसा ही आया है, ये तैयार हुआ है। अब इसके ऊपर लगाएंगे बटर। तो बहुत ही आसानी से अगर आप इसे छोड़ सकते हैं तो चार से छः घंटे के लिए फूलने के लिए छोड़ दें सर्दी के टाइम में, और आप आधे घंटे के बाद भी इसे बना सकते हैं। रेसिपी ट्राई कीजिए, अच्छा लगता है तो लाइक share कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब। धन्यवाद।